हलो एन वेलकम टू दे न्यू लेशन हाल ही में यूएस और चाइना के साइन्टिस्ट ने अपने रिसर्च में ये पब्लिस किया है कि चाइना के पिग्स में जी फोर फ्लू वाइरस जो है वो काफी ज़्यादा फैल चुका है और यह जो फ्लू है इसमें एक पेंडेमिक पो वाइरस आया है इसके बारे में हम देखते हैं कि यह क्या है तो टाइम्स न्यू के न्यूज में हम देखे तो जी फोर वाइरस फांड इन पिग्स इंग चाइना और साइंटिस्ट ने वार्न भी किया है कि एक अनदर पेंडेमिक पोटेंशियल के रूप में हमारे सामने आ सकता है और जी फोर फ्लू वाइरस जो है यह एच वन एन वन जो कि 2009 में एक पेंडेमिक के रूप में जो पूरी दुनिया में फैला था जिसे हम स्वाइन फ्लू पेंडेमिक भी बोलते हैं उसे तो हम देखी चुके हैं कि वह कितना खतरनाक था और दुनिया उससे कैसे तर अहल पर रिसेंटली हुआ है यह इजी 50 वाइरस तो च्याना में हम देखेंगे हैं तो वहाँ के हर डीस में कुछ ने कुछ पीग पॉर्व का इस्तमाल करते हैं फोर्व जो की पिग का होता है उसका इस्तमाल किया जाता है और इसके चलते हैं पुक्लेशन वहां बहुत जЙददा है और लोग काफी पसंद करते हैं पॉक को खाना और यह काफी चिंता की बात है कि यह जो नया वाइरस है वो फिर से पिग के थ्रू हुमेन में ट्रांस्मिट हो रहा है तो देखते साइंटिस साइंटिस ने कहा किया इसके बार में तो साइंटिस्ट ने बोला कि 2011 से 18 के बीच जो रिसर्च साइंटिस्ट ने जी फॉर स्ट्रेंड को पाया पिग्स के अंदर जिसमें कैपेबिलिटी है कि वह हुमेन टाइप रिसेप्टर हो सकता है जैसे कि सार्स हुआ इसी तरह जी फॉर भी है यह रिसर्च जो है वो पिग्स पे क्यों किया गया तो पिग जो है वह इंटरमीडि की इन फ्लूएंजा तो नहीं आने वाला है हां लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यह जो न्यूर्स ट्रेंड मिला है एक वह सकता है और एक बहुत बड़ा पैंडमी के रूप में दुनिया के सामने आ सकता है अगर हम इस वाइरस का पूरा नाम देखे तो वह G4 EAH1N1 है यह H1N1 का एक descendant है मतलब कि G4 Eurasian Avianza H1N1 Virus scientist ने यह suggestion दिया है कि हमें closely monitor करना चाहिए human population को और खास करके pigs के industry में काम कर रहे हैं उन इंसानों पे monitoring जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए 2009 के swine flu pandemic में हमने क्या देखा कि 2009 में H1N1 influenza virus जो था उसे WHO ने pandemic होसित कर दिया था और इसमें लगबग 3 से 4 लाख लोगों की मौत हो गई थी CDC Center for Disease Control के अनुसार और यह काफी खतरनाग virus के रूप में पूरे दुनिया में इमर्ज हुआ था CDC के अनुसार हम देखे तो swine flu को उसने define किया है कि यह respiratory disease है जो कि pig में होता है और swine flu का जो virus है उससे pig बहुत जल्दी infected हो जाते है और अगर वो virus अगर pig के थुरू human में transfer हो जाए तो उसे variant influenza virus कहा जाता है जो कि generally बहुत सारे cases में नहीं होता है virus transmission लेकिन variant influenza virus जो है वो pig के थुरू human में transmit हो जाता है और human to human transmission भी बहुत कम cases में होता है जैसा कि हमने देखा कि हमारा जो coronavirus है वो human to human transmission हो रहा है जो हमारा 2009 में मतलब swine flu जो आया था वो भी human to human transmission हुआ और काफी mortality हुई उसमे जी फोर का जो symptom है वो swine flu के symptom की तरह ही है इस जी फोर के बारे में चाइना ने कहा है कि हम काफी closely monitor कर रहे हैं इस virus को और हम इसे pandemic potential होने के पहले ही रोकने की कोशिस करेंगे लेकिन इस case में चाइना को एक complete news दुनिया के आगे रखनी चाहिए कोरोना के case में जो जलती हुई है चाइना से वो उन्हें दुराना नहीं चाहिए अगर जी फोर जो है अगर इसमें potential human to human transmission का तो उसे भी तुरत दुनिया को बता देनी चाहिए इसमें देरी नहीं करनी चाहिए क्योंकि कोरोना के case में देर करने का नतीजा क्या हुआ है वो सब हम देखी रहे हैं और Chinese government को जितने भी pig infected हुए है या जो लोग भी इस pig industry में काम कर रहे है और वो infected हुए है उन लोगों को closely monitor करके उनका treatment करना चाहिए और इन pigs को मारना चाहिए हाला कि इससे industry पे काफी नुकसान होगा इसलिए Chinese government को economically support करना चाहिए इस industry को और जो G4 virus है इसमें अगर हम देखे कि कितने लोग आये हैं तो approximately 10% लोग जो है वो infected हो गया है जो इस industry में काम कर रहे हैं हाला कि exact number China ने नहीं बताया है कि कितने लोग इस G4 virus से infect हुए है इसलिए पूरी दुनिया को इस G4 virus को closely monitor करना चाहिए और खास करके चाइना को closely monitor करने के साथ साथ दुनिया को सही खबर देनी पड़ेगी ताकि ये G4 जो है ये एक pandemic के रूप में हमारे सामने ना आये तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे like करें हमारे चैनल को subscribe करें और इसे ज्यादा से ज्यादा share करना ना भूले धन्यवाद